पेड़ के बचे हुए भाग या स्टंप को निकालने के लिए सबसे पहले शॉवेल या खुदाई करने वाले फावड़े की मदद से ठूंठ के आसपास की मिट्टी खोदें ताकि पेड़ की जड़ें नजर आने लगें। उसके बाद छोटी जड़ों को कटर की मदद से काट लें और बड़ी जड़ों को काटने के लिए आप आरी या फिर रेसिप्रोकेटिंग सॉ यानी इलेक्ट्रॉनिक आरी का इस्तेमाल कर सकते हैं। ये करने के बाद फावड़े की मदद से ठूंठ को जमीन से बाहर निकाल लें और उस गड्ढे को मिट्टी से भर दें। आप होम इंप्रूवमेंट स्टोर से स्टंप ग्राइंडर लाकर ये काम और भी जल्दी कर सकते हैं। स्टंप ग्राइंडर मशीन को ठूंठ के ऊपर रखें और उसके बाद धीरे धीरे इस मशीन से इसके छोटे छोटे टुकड़े करना शुरू करें, जिससे ये जमीन पर 6 से 8 इंच ही बचे। अब इस गड्ढे को चिकनी भुरभुरी मिट्टी से भर दें। स्टंप रिमूवल केमिकल की मदद से ठूंठ का खात्मा करने के लिए सबसे पहले इसको जितना मुमकिन हो सके जमीन के करीब से काटें, फिर ठूंठ के ऊपर 10 इंच गहरे कई छेद किए जाएं। अब इन छेदों को स्टंप रिमूवल केमिकल से भरकर 4 से 6 हफ्तों तक इंतजार करें ताकि ठूंठ गल जाए। अब आखिर में इस गले हुए ठूंठ के कुल्हाड़ी से टुकड़े कर लें और फिर इन टुकड़ों को जमीन से बाहर निकाल दें।